Welcome to Commerce Zone. आज है हमारी video number two which will be on stock and flow concept. तो ये आपके चैप्टर वन का ही पार्ट है, लेकिन हम लोग इसे अलग से एक वीडियो में लेकर आए हैं। स्टार्ट करेंगे स्टॉक वेरिएबल के साथ, इसकी डेफिनेशन के साथ। Stock variable refers to that variable which is measured at a particular point of time. इसमें आपको पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस देखी जाती है। इम्पोर्टेंस का मतलब कि अगर हमें कोई भी एक वेरिएबल है, सपोज ये एक सिलेंडर है और इसके अंदर कितना वाटर फिल है ऑन अ स्पेसिफिक डेट, यानी कि अगर मैं बात करती हूँ आज ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर है, तो आज के दिन में इस सिलेंडर के अंदर कितना लीटर पानी स्टोर है, कितना स्टोरेज है ऑन अ स्पेसिफिक डेट, तो इस वेरिएबल को हम बोलेंगे स्टॉक वेरिएबल। वेयर एज अगर मैं फ्लो वेरिएबल की बात करूँ, फ्लो का मतलब ही है फ्लोइंग कॉन्सेप्ट। तो flow variable refers to that variable which is measured over a period of time. Over of period of time मतलब कि इस साल के दौरान, इस दिन के दौरान, इस बातचीत के दौरान, right, during a specific period. तो अब अगर मैं बात करूं कि ड्यूरिंग द डे इस पानी में कितना, इस सिलेंडर में कितना पानी है, तो ये फिर मैं बात कर रही हूँ फ्लो कॉन्सेप्ट की। कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि मैम NATIONAL INCOME जैसे एक टॉपिक मैंने ले लिया कि ऑन 27 दिसंबर हमारे देश की NATIONAL INCOME कितनी कैलकुलेट हुई, तो फिर ये कौन सा कॉन्सेप्ट है, स्टॉक कॉन्सेप्ट। और ड्यूरिंग द ईयर 2021 हमारी NATIONAL INCOME कितनी रही, ये हमारा कौन सा कॉन्सेप्ट हो गया, फ्लो कॉन्सेप्ट। तो बच्चे ये कंफ्यूज होते हैं कि ma'am national income stock concept है, स्टॉक कॉन्सेप्ट है या फिर फ्लो कॉन्सेप्ट है। तो देखिए एक स्पेसिफिक चीज़ को हम किस तरह से देख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी पे हम डिसाइड करते हैं कि ये स्टॉक रहेगा या फिर फ्लो रहेगा। जैसे मैंने आपको पानी का एग्जाम्पल दिया, वही पानी स्टॉक में भी आ सकता है और वही पानी हम फ्लो की तरह भी शो कर सकते हैं, राइट। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं कुछ डिफरेंसेस देखना कि एक्चुअल में स्टॉक और फ्लो में कितना डिफरेंस है। देखिए डेफिनेशन तो obviously one of the point of difference है ही, लेकिन उसके अलावा अगर मैं दूसरे डिफरेंस की बात करूं तो यहाँ पे मैं स्टॉक की बात करती हूँ और यहाँ पर मैं फ्लो की बात करती हूँ। देखिए स्टॉक कॉन्सेप्ट जो है ये टाइम को डायमेंशन नहीं रखता, नो टाइम डायमेंशन, यानी कि जिस दिन की मैं बात कर रही हूँ, इस वक्त, इस समय, इस मोमेंट में ये चीज़ कितनी है जस्ट बता दो। मतलब इसका <clears throat> लंबे टाइम से, during the passage of time से कोई भी रिलेशनशिप नहीं है। हाउएवर फ्लो कॉन्सेप्ट में हम टाइम डायमेंशन को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज़ का मैग्नीट्यूड मेजर करने के लिए हमें टाइम की ज़रूरत पड़ती है, मैग्नीट्यूड यानी उसकी वैल्यू, राइट। तो ये आपका दूसरा डिफरेंस हो गया अपार्ट फ्रॉम डेफिनेशंस। इसके अलावा कई बार एमसीक्यूज में पूछ लेते हैं कि which of the following is a static concept या which of the following is a dynamic concept. तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि स्टॉक वेरिएबल जो है ये अपने आप में स्टैटिक कॉन्सेप्ट है, यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस, चेंजेस नहीं होते, ये बहुत स्टेबल रहता है, बहुत स्टैटिक रहता है। However flow concept is dynamic in nature, यानी कि ये बहुत फ्लेक्सिबल है, ये वेरिएट करता है, इसमें दो तीन चीज़ों को मेजर कर सकते हैं, right. So it is a dynamic concept and it is a stock concept. तो अगर आपके पेपर में तीन नंबर का डिफ्रेंशिएट आ जाए तो आपको पता है कि एक, दो, तीन और चौथा आप एग्जाम्पल्स भी डाल सकते हो। एग्जाम्पल्स के तौर पे आप, मैं आपको बता चुकी हूँ कि आप ऑन अ स्पेसिफिक डेट पे आपकी एज, एज एज ऑन, ठीक है, यहाँ एग्जाम्पल्स मैं लिख देती हूँ। उसके अलावा एज के अलावा क्या, अगर मैं कहूँ कि एक स्पेसिफिक डे पे आपके पास कितना बैंक में बैलेंस है, bank balance, bank balance on blah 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 किसी भी डेट पे। उसके अलावा national income on a specific date हमारी कैलकुलेट हो सकती है। तो ऐसे कई सारी चीज़ें जो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं, वो सब आपके स्टॉक कॉन्सेप्ट में आएंगे। जबकि अगर मैं फ्लो कॉन्सेप्ट की बात करूं तो फ्लो कॉन्सेप्ट में हम क्या करते हैं कि जहां भी आप ऐसे वर्ड्स देखें ना, ड्यूरिंग दिस प्रोसेस या फिर within the time span, right, कि मतलब कि आपके पास कितनी क्वांटिटी ऑफ वाटर अवेलेबल है during February month, during February, या फिर आपके पास uh, कितनी वेल्थ अवेलेबल है during this year, wealth in 2021। तो इस तरह से कई सारे एग्जाम्पल्स जो कि आपको एक पैसेज ऑफ टाइम के अंदर आप एक स्पेसिफिक डेट पे काउंट नहीं कर सकते, आपको एक टाइम डायमेंशन की नीड है, तो वो कॉन्सेप्ट आपका फ्लो कॉन्सेप्ट में आता है, राइट। अब इसमें से क्या-क्या क्वेश्चन में पेपर में बन सकता है, या तो आपको डिफ्रेंशिएट आ जाएगा, या फिर आपको एमसीक्यूज के तौर पे या फिल इन द ब्लैंक्स के तौर पे हो सकता है वन नंबर क्वेश्चन पूछ लिए जाए कि बताइए स्टैटिक कौन सा है, जैसे मैंने बताया, या फिर आपको दे दिए जाएंगे कि इन तीनों में से तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा और तीन नाम दे देंगे कि जज करिए इनमें से स्टॉक कॉन्सेप्ट कौन सा है और फ्लो कॉन्सेप्ट कौन सा है। तो उससे रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके जाने पड़ेंगे पेपर से पहले। मैं कोशिश करूँगी कि मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूँ ताकि आपको प्रैक्टिस करने में ज़्यादा आसानी हो जाए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। आई होप आपको सारा कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ आया है। Thank you.